Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये video Allahabad state university BEd syllabus से संबंधित है। बीएड का क्या syllabus होता है ALLAHABAD UNIVERSITY में, एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है, एग्ज़ाम्स ईयरली होते हैं या सेमेस्टर वाइज होते हैं, आपको कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी होती है और आपके बुक्स में कौन-कौन सी यूनिट आपको पढ़नी होती है और कौन सी बुक आपको परचेज़ करनी चाहिए, ये सब आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आप एक इंपॉर्टेंट बात ये समझिए कि आपके जो ALLAHABAD UNIVERSITY में जो एग्ज़ाम्स होते हैं, जो सेमेस्टर्स होते हैं, first and third semester parallel चलते हैं और second and fourth semester parallel चलते हैं। यानी कि आपको फर्स्ट ईयर में फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर पढ़ना होता है, थ-, फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम होता है, और सेकेंड ईयर में आपका सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम होता है और इस तरह से आपकी B.ED कंप्लीट हो जाती है। अब आगे देखिए, तो अब हम सेमेस्टर वन देख लेते हैं। तो देखिए, जो आपका सेमेस्टर फर्स्ट होता है उसमें आपको आपके कंपलसरी पेपर होते हैं पार्ट ए में। तो पार्ट ए में जो आपका पेपर वन होगा उसका एग्ज़ाम होगा philosophical and sociological perspective of education, यानी कि शिक्षा के दार्शनिक और समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य। और ये एग्ज़ाम, ये थ्यो-, एग्ज़ाम जो थ्योरी होती है इसमें सत्तर मार्क्स की होती है और इंटरनल के होते हैं थर्टी मार्क्स। दूसरा कंपलसरी पेपर होगा आपका साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन। तो ये जो ये फर्स्ट सब्जेक्ट है इसकी क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं हिंदी मीडियम में भी और हिं-, इंग्लिश मीडियम में भी, तो आप चैनल पर देख सकते हैं। ये फर्स्ट सेमेस्टर में होने वाला है, तो आप अपनी तैयारी अभी से ही शुरू कर दीजिए। ये वाला सब्जेक्ट है, इसकी भी मैं तैयारी कराने की कोशिश करूँगी। तो देखिए, ये है साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, यानी कि शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य। तो इसमें भी आपकी थ्योरी, थ्योरी सेवेंटी मार्क्स की होगी और थर्टी मार्क्स आपके इंटरनल होंगे। थर्ड जो कंपलसरी सब्जेक्ट होगा उसमें ये है स्कूल मैनेजमेंट एंड हाइजीन। तो इसमें भी सेवेंटी मार्क्स थ्योरी के और थर्टी मार्क्स इंटरनल के। तो यहाँ पर टोटल कितने मार्क्स हो गए आपके, थ्री हंड्रेड। तो देखिए, मैंने आपको पहले ही कहा था सभी यूनिवर्सिटीज़ में सब्जेक्ट्स में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है। कुछ सब्जेक्ट्स जो हैं वो आपको कॉमन मिलेंगे, लेकिन कुछ सब्जेक्ट्स में थोड़ा बहुत डिफरेंस मिल सकता है। तो आप सिर्फ एक यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग ना पढ़ें ऑनलाइन भी, आप पहले अपनी यूनिवर्सिटी के syllabus जानें, बुक्स जानें, उसके बाद ही आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट करें। अगर आप रेगुलर क्लासेस नहीं कर रहे हैं तो खाली आप किसी ऑनलाइन वीडियो के भरोसे ये ना रहें कि आपके एग्ज़ाम में भी यही सब्जेक्ट्स आने वाले हैं। जो सब्जेक्ट आपके एग्ज़ाम में आते हैं वो तो आपको पढ़ने हैं, लेकिन जो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है वो भी आपको पढ़ने होंगे। तो चलिए देखिए, अब आते हैं हम बी पार्ट पे। फर्स्ट सेमेस्टर में बी पार्ट जो होगा वो होगा आपका ऑप्शनल पेपर। इसमें आपको पेपर फोर होगा, पेपर थ्री तक हम देख चुके हैं। जो पेपर फोर होगा उनमें आपको दो सब्जेक्ट दिए होंगे। इन दोनों सब्जेक्ट में से आपको एक सब्जेक्ट चूज़ करना है और उसका एग्ज़ाम देना है। तो ये दो सब्जेक्ट कौन कौन से हैं? पहला है वैल्यू एंड पीस एजुकेशन और इंक्लूसिव एजुकेशन। इन दोनों में से आपको सिर्फ एक सब्जेक्ट चूज़ करना है। ये भी सेवेंटी मार्क्स की थ्योरी और थर्टी मार्क्स का इंटरनल। तो ये हो गए हंड्रेड मार्क्स। तो टोटल अभी तक फोर हंड्रेड हो चुके हैं यहाँ पर। अब हम आगे देखते हैं, आगे आपको क्या पढ़ना है, किस चीज़ का एग्ज़ाम देना है। देखिए ये आपका रहेगा फील्ड वर्क। तो फील्ड वर्क में आपको क्या करना है, इसमें आपको फाइल्स वगैरह सबमिट करनी होंगी। Book review file of an educationist and his her contribution to education. तो ये आपको आपके कॉलेज में ही बताया जाएगा कि आपको किस टॉपिक पर बनाना है। One week observation of teaching of regular teachers and report writing. तो आपको रेगुलर टीचर्स के बारे में ऑब्जर्वेशन करके, एक वीक का ऑब्जर्वेशन करके उस पर रिपोर्ट राइटिंग, मतलब कि एक रिपोर्ट राइटिंग की फ़ाइल बनानी है। देखिए आप में से जो भी रेगुलर B.ED नहीं कर रहे हैं तो आप लोग ये मत सोचिए कि आप सिर्फ घर में बैठे रहेंगे। आपको कॉलेज में at least files, exam form, इन सब के बारे में जाकर रेगुलर बेसिस पर पता करना होगा। आप चाहे महीने में एक बार जाएं, आप हफ्ते में एक बार जाएं, या फिर आप कॉल पर बात करें, वो आपको फ़ाइल्स कैसे बनानी है, आपके एग्ज़ाम फॉर्म कब फिल किए जाएंगे, ये सब आपको बताएंगे। आप बिल्कुल ऐसे ना बैठे रहें कि जिस दिन एग्ज़ाम है तो आप एग्ज़ाम देने चले जाएंगे। आप पूरी इन्फॉर्मेशन रखें, फ़ाइल वगैरह के बारे में आपको वहीं से पता चलेगा। और survey of any institution and present report, तो आपके कॉलेज में ये भी बोल सकते हैं कि ये फ़ाइल बनानी ज़रूरी नहीं है, ये फ़ाइल बनानी ज़रूरी नहीं है, इसके मार्क्स मिल जाएंगे, तो वो सब आपको वहीं पर पता चलेगा। तो देखिए इसमें आपको यहाँ पर तीन फाइल्स बनानी है। अब आगे देखिए, तो ये कितने मार्क्स का हो गया आपका, ये भी हंड्रेड मार्क्स का हो गया। टोटल आपके फाइव हंड्रेड मार्क्स हो चुके हैं। अब आगे हम देखते हैं, ये आएगा प्रोफेशनल। तो प्रोफेशनल में यहाँ पर आपको yoga, wait, theoretical understanding and practice of asanas, pranayama and meditation, तो इस, इसके बारे में भी आपको कॉलेज में पता करना होगा, इस पर शायद आपको फाइल बनानी है। Extension work in community as health, hygiene, zero garbage, तो देखिए इसमें आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले, इसमें आपको ग्रेड मिलेगी। ये टोटल हो जाएगा आपका 500 मार्क्स का फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट। अब हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे, तो देखिए ये जो सेकेंड सेमेस्टर है, सेकेंड सेमेस्टर आपका सेकेंड ईयर में होने वाला है। फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेमेस्टर, उसके बाद आपको थर्ड सेमेस्टर पढ़ना है।
तो देखिए थर्ड सेमेस्टर में आपको क्या पढ़ना है, तो यहाँ पर इन्होंने ये कट किया हुआ है। तो यहाँ पर भी देखिए एक पेपर वन होगा, पेपर टू होगा। ये कौन-कौन से पेपर हैं मैं आपको अभी बताऊंगी। ये हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के यहाँ पर होने वाले हैं। तो अब मैं आपको ये पेपर बता देती हूँ कौन से हैं। ये देखिए, ये जो पहला पेपर होगा आपका वो होगा educational measurement evaluation, educational measurement evaluation and statistic. ये आपका थर्ड सेमेस्टर का फर्स्ट पेपर होने वाला है हंड्रेड मार्क्स का। और जो दूसरा पेपर होगा वो होगा डिस्टेंस एंड ओपन एजुकेशन, ये भी हंड्रेड मार्क्स का। तो यहाँ पर टू हंड्रेड मार्क्स हो गए। उसके बाद आपका होगा ये वाला एग्ज़ाम। देखिए उसके बाद ये होगा टीचिंग प्रैक्टिस, इस वाले पोर्शन में आपका फिर टीचिंग प्रैक्टिस आ जाएगा। एक मिनट वेट कीजिए आप। देखिए यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको फाइल सबमिट करनी है, लेसन प्लान सबमिट करने हैं। तो टीचिंग प्रैक्टिस होगी आपकी यहाँ पर। तो देखिए इस बार अब पिछले साल से टीचिंग जो है वो दोनों साल के लिए कर दी गई है। तो ये आपका मतलब लास्ट सेमेस्टर है फर्स्ट ईयर का, थर्ड सेमेस्टर आपका लास्ट ईयर है। तो यहाँ पर आपको टीचिंग भी कराई जाएगी। Practice teaching of school subject one to thirty lesson plan, तो यानी कि आपको तीस लेसन प्लान बनाने हैं और उन तीनों की आपको टीचिंग करनी होगी। Practice teaching of school subject second thirty lesson plan, तो ये आपका पेडागॉजी सब्जेक्ट फर्स्ट होगा, ये आपका पेडागॉजी सब्जेक्ट सेकंड होगा। दोनों के आपको तीस तीस लेसन प्लान बनाने हैं। यहाँ पर unit test preparation, organisation co curricular activities, PTA, PTM meeting, assessment record. तो ये टोटल आपका कितने मार्क्स का हो जाएगा, थ्री हंड्रेड मार्क्स का। उसके बाद आपका यहाँ पर ये report submission on intern internship experience, invite feedback from internship school, construction of an achievement test in any school subject. तो यहाँ पर आपको ग्रेड दी जाएगी, जो भी आपने पढ़ाया है लिखाया है उसकी आपको रिपोर्ट प्रोड्यूस करनी है। तो देखिए ये हो गया आपका यहाँ पर three hundred, four hundred, five hundred, तो आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो जाएगा। फाइव हंड्रेड मार्क्स फर्स्ट सेमेस्टर में और फाइव हंड्रेड मार्क्स थर्ड सेमेस्टर में। इस तरह से आपका ये फर्स्ट ईयर का syllabus है। अब हम सेकंड, ये सेकंड ईयर के syllabus की बात करेंगे। तो देखिए जो आपका सेकंड ईयर का जो फर्स्ट सेमेस्टर होगा उसको कहेंगे हम सेकंड सेमेस्टर। तो सेकंड सेमेस्टर होगा सेकेंड ईयर में, इसमें आपका पहला पेपर होगा pedagogy of school subject one, जो आपने ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट था आपका, जो आपने B.ED में लिया है अब, तो वो आपका पहला सब्जेक्ट रहेगा। इसमें थर्टी मार्क्स की थ्योरी और सॉरी सेवेंटी मार्क्स की थ्योरी और थर्टी मार्क्स के इंटरनल। उसके बाद pedagogy of school subject two, जो आपने सेकंड ऑप्शनल सब्जेक्ट लिया है साथ में सब्सिडरी सब्जेक्ट, वो भी और पेपर थर्ड जो होगा आपका वो होगा seventy, sorry, child and adolescent development, जिसकी क्लासेस अभी चल रही हैं, जिसको मैंने growing up as a learner की तरह मैं सब्जेक्ट का नाम growing up as a learner है वो पढ़ा रही हूँ मैं आपको। तो इस, इसके लिए आप वो सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, ये आपके सेकेंड सेमेस्टर में आने वाला है। तो देखिए ये सारे टोटल मिला के कितने मार्क्स के हो जाएंगे, 300 मार्क्स के। उसके बाद आपका पार्ट सी होगा ऑप्शनल पेपर। इसमें आपको एक पेपर चूज़ करना है, एनवायरमेंटल एजुकेशन और technologies perspective of, technological perspective of education, शिक्षा के तकनीकी परिप्रेक्ष्य। तो इन दोनों में से आपको कोई एक चूज़ करना है जो सेवेंटी प्लस थर्टी, ओके। तो ये भी हंड्रेड, ये हंड्रेड मार्क्स का हो जाएगा टोटल। उसके बाद आ जाएगा फील्ड वर्क, जिसमें आपको mini and macro, mini and macro lesson plans बनाने होंगे। वहाँ पे आपको माइक्रो लेसन प्लान बनाने थे, यहाँ पर आपको mini and macro lesson plan बनाने होंगे। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर 4 वीक्स प्रैक्टिस इन टीचिंग, यहाँ पर आपको एक महीने की लगभग टीचिंग करानी होगी। फिर एजुकेशनल साइकोलॉजी प्रैक्टिकल, यहाँ पे ये आपको प्रैक्टिकल फाइल जमा करनी होगी। तो ये कितने मार्क्स का हो जाएगा टोटल फील्ड वर्क 100 मार्क्स का। उसके बाद पार्ट डी में आपका हो जाएगा professional development, extension work in community as related to literacy, environmental degradation, preparation of question paper at secondary level. तो इसके बारे में अब आप, क्योंकि इसमें ग्रेड मिलने वाली है तो हो सकता है ये आपको ग्रेड्स ऐसे ही दे दी जाएं, आप कॉलेज में पता कर लेना। तो देखिए ये टोटल हो गया थर्ड सेमेस्टर भी आपका फाइव, फाइव हंड्रेड मार्क्स का। अब हम चलेंगे फोर्थ सेमेस्टर की तरफ। तो देखिए फोर्थ सेमेस्टर यहाँ पर इन्होंने गलत लिख रखा है, ये फोर्थ सेमेस्टर होगा, वेट, ये आपका फोर्थ सेमेस्टर होगा। तो देखिए ये हो जाएगा कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन, जिसकी क्लासेस अब स्टार्ट होने वाली हैं। ये आपका सेकेंड ईयर में आप पढ़ेंगे, वो भी फोर्थ सेमेस्टर में। तो ये सेवेंटी प्लस थर्टी मार्क्स यानी हंड्रेड मार्क्स का हो जाएगा। पेपर टू आपका gender issue and human rights in India, ये भी thirty, seventy plus thirty. Then paper three हो जाएगा आपका गाइडेंस एंड काउंसलिंग, तो ये भी हो जाएगा seventy plus thirty, total three hundred marks. Then आपका ऑप्शनल पेपर आएंगे, जिसमें कि एक रहेगा थियोरेटिकल फाउंडेशन ऑफ करिकुलम, सेकंड रहेगा इनोवेशन इन एजुकेशन। इन दोनों में से आपको कोई एक सब्जेक्ट चूज़ करना होगा और ये हो जाएगा हंड्रेड मार्क्स का। Then आपका फील्ड वर्क आएगा एनालिसिस ऑफ टेक्स्ट बुक, यानी कि आपको टेक्स्ट बुक की एनालिसिस लिखनी है, बुक रिव्यू लिखना है। Library visit of school and report writing, school की लाइब्रेरी विजिट करनी है और उसके ऊपर आपको रिपोर्ट लिखनी है, तो ये आपका हंड्रेड मार्क्स का हो जाएगा। तो ये भी हो जाएगा आपका टोटल फाइव हंड्रेड मार्क्स का। Then आपका प्रोफेशनल डेवलपमेंट आ जाएगा इसमें, educational tour outside of the state constituted by head of the faculty, classes in music, drama, craft, physical education, disaster management, यहाँ पर आपको ग्रेड मिलने वाली है। तो इस तरह से आपके दो साल कंप्लीट हो जाएंगे। अब हम आपको ये बता देते हैं कि आपको बुक्स कौन-कौन सी परचेज़ कर सकते हैं आप। देखिए मैं आपको यहाँ पर यूनिट्स दिखा देती हूँ, आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इस तरह देख सकते हैं। आपको सेमेस्टर वन में जो कंपलसरी पेपर फर्स्ट है उसमें क्या-क्या पढ़ना होगा। Philosophical and sociological perspective of education, ये क्लासेस चल रही हैं, आप देख सकते हैं चैनल पर। तो देखिए ये यूनिट वन में आपको पढ़ना है, unit two, unit three, unit four, then ये आपके प्रैक्टिकल के लिए ये टॉपिक्स रहेंगे। ओके, इनके ऊपर आप प्रैक्टिकल फाइल्स बना सकते हैं। Then देखिए ये बुक्स के कुछ प्रोडक्शन दिए हुए, इन प्रोडक्शन की आप बुक्स खरीद सकते हैं, इन पब्लिकेशन की, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो देखिए जो फर्स्ट सेकंड थर्ड स्पेशली लिखे होते हैं उनमें से आप कोई बुक खरीद लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और अगर आप गाइड बुक से पढ़ना चाहते हैं तो उससे भी पढ़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आगे देखिए, वो इंग्लिश में था, ये आपको हिंदी में दिया गया है। ओके, ये कंपलसरी पेपर टू है आपका। इसमें आपको देखिए ये psychological perspective of teaching and learning, तो ये unit one, unit two, unit three, फिर ये आपके प्रैक्टिकम, then suggested reading, ये आपको बुक्स के नाम दिए हुए हैं, आप इनमें से कोई भी बुक परचेज कर सकते हैं। ये कंपलसरी पेपर थर्ड के टॉपिक्स हैं, इनमें आपको क्या-क्या पढ़ना होगा, यूनिट वन, यूनिट टू, थ्री, आप इसको थोड़ा-थोड़ा अच्छे से देख लीजिए। नेक्स्ट ये, then आपको इसमें कौन सी बुक परचेज़ करनी होगी, आप इनमें से किसी भी पब्लिकेशन की बुक परचेज़ कर सकते हैं। Then ये आपका ऑप्शनल पेपर है, वैल्यू एंड पीस एजुकेशन, तो जिस सब्जेक्ट का आप पेपर देना चाहते हैं आप उसकी बुक खरीद लीजिए। यूनिट्स देख लीजिए आप। Then ये आपको पब्लिकेशन दिया हुआ है, कौन-कौन से पब्लिकेशन की आप बुक ले सकते हैं। ये सेकंड पेपर है ऑप्शनल फर्स्ट सेमेस्टर का। चेक the units and आपको यहाँ पर सजेस्टेड रीडिंग भी दी हुई है।
ये यहाँ पर देखिए, अब ये B.ED सेमेस्टर टू का आ चुका है जो कि आपका सेकेंड ईयर में आने वाला है। तो ये मैं आपको समझा चुकी हूँ, आप ध्यान रखना। तो ये चाइल्ड एंड एडोलसेंट की ये बुक्स हैं, यूनिट्स हैं, आप देख लीजिए। ये ऑप्शनल पेपर हो जाएगा। फ़िलहाल तो आपको फर्स्ट ईयर की ही बुक्स खरीदनी है। ये ऑप्शनल पेपर है, student has to choose one paper. ये एनवायरमेंटल एजुकेशन, ये सजेस्टेड रीडिंग्स हैं, publication books. Then optional paper for technological perspective of education, ये सेमेस्टर थर्ड है देखिए, educational measurement of evaluation and statistic. तो ये फर्स्ट ईयर का ही है, तो ये बुक आप खरीद सकते हैं, educational measurement evaluation and statistic. तो ये यूनिट्स रहेंगी, आपको ये सब पढ़ना होगा इसमें। इन पब्लिकेशन की बुक आप खरीद सकते हैं। Then ये distance and open education, this publication. अब ये आ जाएगा आपका, ये मैंने अभी बताया ही था आपको। अब देखिए आपका सेमेस्टर फोर आ चुका है। सेमेस्टर फोर में आपको ये सारी यूनिट्स पढ़नी होंगी कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन में। इस पब्लिकेशन की आप बुक खरीद सकते हैं, रमन बिहारी लाल एवं सुनीता पालोड। तो ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगी और आप बुक स्टोर से भी ले सकते हैं। कंपलसरी पेपर टू रहेगा इसमें gender issue and human right education. Guide compulsory paper third रहेगा आपका गाइडेंस एंड काउंसलिंग। देखिए सभी पब्लिकेशन की बुक्स दी गई हैं और ये आपके syllabus के अकॉर्डिंग ही है। नेक्स्ट देखिए, अब ये ऑप्शनल पेपर जो आपका सेमेस्टर फोर में रहेगा, थियोरेटिकल फाउंडेशन ऑफ करिकुलम, ये सारी यूनिट्स आपको पढ़नी है। तो इनमें से आपको एक ही बुक कोई ख़रीदनी होगी, theoretical foundation of curriculum. Second paper जो कंपलसरी रहेगा फोर्थ सेमेस्टर में, that is innovation in education. मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप यही वाली बुक परचेज़ करें और इसी सब्जेक्ट का आप एग्ज़ाम दें, ये आपको ईजी रहेगा, बाकी आपकी मर्ज़ी है।
अब देखिए कंटेम्प्रेरी इंडियन एजुकेशन में ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, वैसे मैं आपको बता चुकी हूँ। तो ये था आपका syllabus. अगर आपको अभी भी इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको बुक्स के लिंक चाहिए तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं। देखिए ऑनलाइन बुक्स ऑलरेडी बहुत ज़्यादा परचेज़ की जा चुकी हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप शॉप से जाके परचेज़ करें। आप गाइड बुक भी ले सकते हैं, आप बुक भी ले सकते हैं, ये टोटली आप पर डिपेंड करता है। अगर आप ज़्यादा डीप में पढ़ना चाहते हैं तो आप बुक्स खरीद लें, और अगर आप सिर्फ एग्ज़ाम प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग पढ़ना चाहते हैं तो आप गाइड बुक ले लें, उसमें भी काफ़ी अच्छा मटेरियल प्रोवाइड किया गया होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.